हेलो माय प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप सभी लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और पढ़ाई आप लोगों की चल रही होगी। आप सभी लोगों का एक बार फिर से लक्ष्य The Goal Academy में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने चल रहे हैं pgt chemistry का, मतलब ये डेमो क्लास है pgt chemistry की। और आज हम लोग शुरू करने चल रहे हैं सॉलिड स्टेट बोले तो ठोस अवस्था चैप्टर को एकदम बेसिक से सीखेंगे और इस पर भी जो क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुके हैं उनको के बारे में भी हम लोग डिस्कशन करते हैं। चलते शुरू करते हैं सॉलिड स्टेट। देखिए सॉलिड स्टेट की स्टडी कहलाती है। आपको पता है जो मैटर है वो एग्जिस्ट करता है थ्री मेजर पार्ट्स में। एक आप जानते होता है सॉलिड पार्ट इसका, और एक होता है लिक्विड, और से थर्ड पे हम लोग डिस्कस करते हैं गैस। लिक्विड और उस गैसियस स्टेट को हम लोग डिस्कस करते हैं सॉलिड में स्टेट ऑफ मैटर के अंतर्गत। स्टेट ऑफ मैटर के अंतर्गत हम लोग इसको डील करेंगे। और सॉलिड का जो टॉपिक है इसको हम स्टडी करते हैं क्रिस्टलोग्राफी में। किसमें पढ़ेंगे इसको? इसको हम लोग डिस्कस करते हैं क्रिस्टलोग्राफी में। इट मीन्स क्रिस्टलोग्राफी जो है स्टडी है किसकी? सॉलिड स्टेट की। मतलब मैटर के सॉलिड स्टेट की स्टडी होती है क्रिस्टलोग्राफी। अब क्रिस्टलोग्राफी वर्ड्स को अगर हम लोग डिवाइड करते हैं तो देखते हैं कि ये दो मेजर वर्ड से क्लासिफाइड होकर के बना है, क्रिस्टलो प्लस ग्राफी। क्रिस्टलो का मीन्स होता है क्रिस्टल और ग्राफी का मतलब होता है टू स्टडी। क्रिस्टल की ही स्टडी कह सकते हैं, क्रिस्टल का ही अध्ययन क्या है? क्रिस्टलोग्राफी है। और क्रिस्टल एग्जिस्ट करते हैं in form of solid state. किस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं? सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं। और क्रिस्टलोग्राफी में हम लोग सॉलिड की स्टडी करते हैं on the basis of their properties and also their defects. इस चैप्टर में हम लोग क्रिस्टल के प्रॉपर्टीज के साथ साथ डिस्कस करेंगे इसमें डिफेक्ट्स के बारे में, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे stoichiometric defect, non stoichiometric defect, F centre defect क्या है, फ्रेंकल डिफेक्ट, शॉटकी डिफेक्ट, ये सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। ये एक कंसेप्चुअल टॉपिक है फिजिकल केमिस्ट्री का, जिसमें न्यूमेरिकल के साथ साथ थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी अराइज होते हैं, उन सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपसे यहाँ से अराइज होता है, क्रिस्टलोग्राफी किस ब्रांच से रिलेट करता है? तो स्टडी ऑफ क्या है? सॉलिड है। सॉलिड की स्टडी क्रिस्टलोग्राफी है। और क्रिस्टल फॉर्म में एग्जिस्ट कौन करता है? सॉलिड। तो सॉलिड को हम पढ़ेंगे क्रिस्टल फॉर्म में, या कह सकते हो क्रिस्टल की ही स्टडी क्रिस्टलोग्राफी है। और क्रिस्टलोग्राफी में हम लोग डिस्कस करते हैं सॉलिड स्टेट के बारे में। आगे थोड़ी सी बातों को अगर बढ़ाएं तो यहाँ पे हम देखते हैं सबसे पहले क्रिस्टल का फॉर्मेशन कैसे हुआ है। तो क्रिस्टल का फॉर्मेशन होता है लैटिसेस से, मतलब लैटिसेस जो होती हैं वो स्मॉलेस्ट यूनिट होती है क्रिस्टल की। तो लैटिस के के थ्रू कह सकते हो, लैटिस की रिपीटेशन से क्रिस्टल का फॉर्मेशन होता है। और लैटिसेस का जो फॉर्मेशन हुआ है वो हुआ है यूनिट सेल से।
किससे हुआ है? यूनिट सेल से। इट मीन्स यूनिट सेल, कई सारी यूनिट सेल रिपीट होकर के लैटिस का फॉर्मेशन करेंगी और कई सारी लैटिसेस जो हैं वो आपस में रिपीट करके क्रिस्टल का फॉर्मेशन करती हैं। इट मीन्स जो क्रिस्टल है वो कह सकते हैं बड़ी यूनिट होती है, ठीक है ना, और क्रिस्टल का फॉर्मेशन लैटिस से हुआ है। जैसे हम अगर रूम को कंसीडर करके चलें तो ये जो रूम है हमारा वो क्या है? क्रिस्टल है हमारे लिए। उसके अंतर्गत ये कह सकते हो जो पिलर बनते हैं, अगर हम पिलर्स जैसे देखो, अगर हम स्पेस में पॉइंट्स को अरेंज कर देते हैं और इन पॉइंट्स को आपस में हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं, जोड़ देते हैं, तो जोड़ने के बाद जो स्पेस थ्री डी स्ट्रक्चर जनरेट होता है, इस थ्री डी स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं लैटिस। इसको हम लोग बोलते हैं लैटिस, और ये जो पॉइंट्स हैं इनको बोला जाता है लैटिसेस पॉइंट। अब बात आती है कि ये लैटिस के का फॉर्मेशन किससे हुआ है? यूनिट सेल से हुआ है। यूनिट सेल बोले तो जो ईट, जो लैटिसेस है, जैसे दीवार है तो दीवार को हम बोल सकते हैं, दीवार का फॉर्मेशन किससे हुआ है? बोले तो वॉल्स का फॉर्मेशन ब्रिक्स से हुआ है, तो ब्रिक्स हमारे लिए यूनिट सेल है। कई सारी ब्रिक्स जो होती हैं वो रिपीट होकर के यूनिट सेल का लैटिसेस का फॉर्मेशन करती हैं, और कई सारी लैटिसेस रिपीट होकर के क्रिस्टल का क्या करेंगी, फॉर्मेशन करेंगे। और इसी क्रिस्टल की स्टडी हम किस में करते हैं? क्रिस्टलोग्राफी में। और क्रिस्टल किस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है? तो क्रिस्टल एग्जिस्ट करता है सॉलिड स्टेट पे। अब सॉलिड के बारे में बेसिक प्रॉपर्टीज आप जानते हैं, जैसे सॉलिड के पार्टिकल्स बहुत पास-पास होते हैं, और पास-पास इसलिए होते हैं क्योंकि इनके बीच में इंट्रामोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होता है, जिससे इनका वॉल्यूम और कह सकते हैं जो वॉल्यूम है और शेप जो होता है वो फिक्स होता है। दूसरी पॉइंट बात करें कि intramolecular force of attraction high होने की वजह से हम लोग बोलते हैं कि सॉलिड के पास जो होगा मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, हाई होगा। तो हम यहाँ पे बात करेंगे बेसिक क्रिस्टल्स के बारे में। अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं सॉलिड कितने तरीके का होता है, it means classification of solid. तो देखो सॉलिड के क्लासिफिकेशन के लिए हमें सबसे पहले समझना पड़ेगा कि जो आपका मैटर फॉर्म हो रहा है उसके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कैसे हैं। आइए इन बातों पर चर्चा करते हैं। चलिए जी, यहाँ पे हम लोगों ने देखा क्रिस्टल की स्टडी क्रिस्टलोग्राफी है, और क्रिस्टलोग्राफी जो वर्ड है वो रिलेट करता है सॉलिड स्टेट से। आगे हम लोग बढ़ेंगे तो यहाँ पे हम लोग चल रहे हैं डिस्कस करने सॉलिड का क्लासिफिकेशन करने, सॉलिड बना कैसे है। तो सॉलिड का फॉर्मेशन होता है कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल से, कंस्टिट्यूएंट्स पार्टिकल से, और ये कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हो सकते हैं एटम्स, मॉलिक्यूल्स, या फिर ये आप कह सकते हैं हो सकते हैं आयंस। इट मीन्स परमाणु, अणु एवं आयन, ये तीन ऐसे कह सकते हो संगठक कण होते हैं। किसके? ठोस के। संगठक कण का मतलब जिनसे मिलकर के हमारा ठोस क्या होगा, बनेगा। इट मीन्स जो क्रिस्टल बना है वो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल से बना है, और कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कौन कौन से हैं, या तो वो एटम्स हो सकते हैं, या तो आप मॉलिक्यूल्स लेकर के चल सकते हो, या तो फिर आयन लेकर के चलो। जैसे हम लोग कहते हैं अगर डायमंड की बात करते हैं तो आपको पता है डायमंड का फॉर्मेशन किससे हुआ है, कार्बन एटम के रिपीटेशन के साथ हुआ है। तो यहाँ पे जो पार्टिसिपेट कर रहा है क्या कर रहा है, एटम। इट मीन्स यहाँ पे डायमंड जो है वो क्रिस्टल फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, लेकिन क्रिस्टल फॉर्म में जब एग्जिस्ट करेगा तो यहाँ पे इसका कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल क्या हुआ भाई, एटम हो गया। अब अगर हम बात करते हैं ड्राई आइस की, तो ड्राई आइस का फॉर्मूला क्या होता है भाई, सी ओ टू। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड है, गैसियस पार्टिकल्स हैं, तो गैस, गैस कह सकते हो, गैसियस, गैस का मॉलिक्यूल है ये। सी ओ टू क्या है, गैसियस मॉलिक्यूल है, तो ये मॉलिक्यूल फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। इट मीन्स ये भी सॉलिड है, लेकिन इसका कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या है, मॉलिक्यूल है। अगर हम बात करते हैं एन ए सी एल, खाने वाला सोडा, खाने का नमक, यही आप देख रहे होंगे एन ए पॉजिटिव है और सी एल क्या है इसमें, नेगेटिव है। इट मीन्स एन ए सी एल जो क्रिस्टल है उसका फॉर्मेशन आयन से होता है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं जो सॉलिड है, सॉलिड का फॉर्मेशन कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल से हुआ है, और ये कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल एटम, मॉलिक्यूल और क्या हो सकते हैं, आयंस भी हो सकते हैं। थोड़ी सी बातों को आगे बढ़ाते हैं तो अब हम क्लासिफिकेशन करते हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड, सॉलिड कितने तरीके का होता है, तो आइए चर्चा करते हैं इस पे। तो क्लासिफिकेशन का दो बेस हम लेकर के चलेंगे। पहला क्लासिफिकेशन हम लोग करने हैं वाले हैं on the basis of arrangement, on the basis of arrangement of constituent particles, on the basis of arrangement of constituent particles, मतलब ये जो एटम्स हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, आयंस हैं, उनका अरेंजमेंट कैसा है, उस अरेंजमेंट के बेस पे हम सॉलिड को क्लासिफाइड करेंगे। सेकेंड हम क्लासिफिकेशन करेंगे on the basis of, on the basis of bond nature, जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं उनके बीच में जो बॉन्ड है उसका नेचर कैसा है, आइए इस पे चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जब सॉलिड को क्लासिफाइड करते हैं on the basis of arrangement of constituent particles, constituent particles के अरेंजमेंट बोले तो व्यवस्था के आधार पे हमें क्या करना है, वर्गीकरण। तो मान लेते हैं सॉलिड, एक सॉलिड हमने कंसीडर किया, इस सॉलिड का फॉर्मेशन ए और बी दो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल से हुआ। अब मान लेते हैं अगर इनका रेगुलर अरेंजमेंट है, जैसे ए बी, बी के बाद फिर क्या आता है ए, ए के बाद फिर से बी आया जाए, बी के बाद फिर यहाँ पे ए, फिर बी, फिर यहाँ पे बी आया, फिर यहाँ पे ए आया, यहाँ पे ए आ जाता है, यहाँ पे बी के पार्टिकल्स, यहाँ पे फिर से ए आता है, यहाँ पे बी के पार्टिकल्स आते हैं। तो ये रेगुलर अरेंजमेंट होता है। अगर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का अरेंजमेंट रेगुलर है तो आप इस टाइप के सॉलिड को कहते हैं crystalline सॉलिड। क्या बोलते हैं, crystalline सॉलिड। तो इसका कहने का मीन्स ये है कि अगर रेगुलर अरेंजमेंट होता है तो सॉलिड क्या होता है, crystalline सॉलिड कहलाता है। अगर मान लेते हैं यही अरेंजमेंट इरेगुलर आ जाता है, जैसे ए के बाद बी के पार्टिकल्स आते हैं, बी के बाद ए के पार्टिकल्स रिपीट होना शुरू हो जाते हैं, और कई सारे पार्टिकल्स के बाद फिर से बी का एक आध पार्टिकल, फिर ए का पार्टिकल आ जाता है। इट मीन्स अगर अरेंजमेंट इरेगुलर होता, कैसा होता भाई, अगर अरेंजमेंट कैसा है, इरेगुलर होता, तो इरेगुलर अरेंजमेंट वाले जो आपके सॉलिड होते हैं ये कहलाते हैं amorphous सॉलिड। ये कह, कहलाएंगे भाई, ये कहलाते हैं amorphous सॉलिड। अब यहाँ पे crystalline सॉलिड में हमने देखा कि इनमें ऑर्डर्ड अरेंजमेंट होता है कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का, और इसमें क्या होता है, इरेगुलर अरेंजमेंट होता है कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का। जैसे एग्जांपल के बेस पे अगर हम कंसीडर करें एन ए सी एल, तो ये क्या है, एन ए सी एल जो है वो crystalline सॉलिड का पार्ट है। अगर हम डायमंड की बात करते हैं तो डायमंड भी crystalline सॉलिड का पार्ट है। अगर हम ग्रेफाइट को लेकर के काम करें, ग्रेफाइट भी क्या है भाई, ग्रेफाइट भी हमारे crystalline सॉलिड का पार्ट है। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं ग्लास की, या पीवीसी ले सकते हैं या फिर पॉलीथीन ले लें, ये सभी क्या होते हैं भाई, amorphous सॉलिड है। देखने में सॉलिड लगते हैं लेकिन वास्तव में सॉलिड नहीं होते हैं। इसी कारण से क्रिस्टलाइन सॉलिड को हम लोग एक और नाम से जानते हैं जिसको बोलते हैं ट्रू सॉलिड, और इसको हम लोग बोलते हैं amorphous सॉलिड को फॉल्स सॉलिड के नाम से, या फिर इनको सेडो सॉलिड बोला जाता है, इनको सेलो सॉलिड भी बोला जाता है। अब इनमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का अरेंजमेंट रेगुलर होता है, जिसके कारण से कह सकते हैं intra molecular force of attraction ज़्यादा होता है, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होने की वजह से इनका बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है भैया, शार्प होता है। क्या होता है बॉइलिंग पॉइंट, शार्प। शार्प बोले तो ज़्यादा होता है, लेकिन इनका जो बॉइलिंग, बॉइलिंग पॉइंट है वो फिक्स होता है। इट मीन्स वो एक फिक्स टेम्परेचर पे ही क्या करेंगे, बॉयल करेंगे, इससे पहले वो मेल्ट करने वाले नहीं है। इसके आगे अगर हम बात करते हैं तो इनका जो कह सकते हो इंट्रामोलिकुलर फोर्स तो ज़्यादा होता है इनके बीच as compare to crystalline solid कम होगा, लेकिन थोड़ा ज़्यादा होगा अदर्स के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ पे इंट्रामोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होता है, और जैसे जैसे हम टेम्परेचर को क्या करते हैं भैया, इंक्रीज करते जाते हैं, ये तुरंत किस स्टेट पे आना शुरू कर जाते हैं, मेल्टिंग होना, इनका मेल्ट होना शुरू हो जाता है। जैसे अगर हम देखें ग्लास को, तो ग्लास बोले तो कांच है, कांच को जैसे जैसे गर्म करते चलोगे, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होता जाएगा। इट मीन्स जो amorphous सॉलिड होते हैं वो over a range of temperature कह सकते हो क्या करते हैं भाई, मेल्ट करना शुरू करते हैं, जबकि ये सभी क्या होते हैं, एक फिक्स टेम्परेचर पे बॉयल और क्या करते हैं, मेल्ट करते हैं। यहां तक बातें क्लियर हो गई। इसको हम ट्रू बोलते हैं, इसको amorphous सॉलिड कहते हैं। एक प्रॉपर्टी इसकी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड के केस में, तो क्रिस्टलाइन सॉलिड के अगर एक यूनिक डायरेक्शन में हम मूव करें, तो जैसे देखो अगर हम इस डायरेक्शन में चलते हैं हॉरिजेंटल, तो हमें पता है बी के बाद ए वाला कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स आएगा और ए के बाद फिर से क्या आएगा, बी आएगा। इट मीन्स अगर हम देखें ए और बी, ए को अगर मान लो हमने कंसीडर किया सोडियम और दूसरे को कंसीडर किया क्लोरीन, तो सोडियम और क्लोरीन की अगर हम बातों को ध्यान से देखें तो अगर हम बात करें इन दोनों की प्रॉपर्टीज, फिजिकल प्रॉपर्टीज को कंपेयर करना शुरू करें, जैसे मान लो हमने लिया रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, क्या ले लिया, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, या आप ले लो डेंसिटी। तो क्या जरूरी है कि सोडियम और क्लोरीन की डेंसिटी इक्वल होगी? तो आप कहोगे सर ऐसा नहीं होगा, क्योंकि सोडियम की डेंसिटी अलग हो सकती है और क्लोरीन की डेंसिटी अलग होगी ना, मतलब फिजिकल प्रॉपर्टी इन दोनों कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स की एक दूसरे से अलग होंगी। तो हमें पता है अगर इस डायरेक्शन में जाते हैं तो फिजिकल प्रॉपर्टी कुछ और आती है, जबकि अगर इस डायरेक्शन के अलोंग हम मूव करना शुरू करें तो हमें पता है ए ए ए के पार्टिकल्स बार बार क्या होते जाएंगे, रिपीट होते जाएंगे। इट मीन्स इस डायरेक्शन में इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी सेम है, जबकि इस डायरेक्शन में इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी क्या है, अलग अलग होती है। इस नेचर को हम लोग बोलते हैं एनआइसियोट्रॉपिक नेचर। इनको क्या बोला जाएगा, एनआइसियोट्रॉपिक नेचर। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो जो आपके crystalline सॉलिड होते हैं इनकी डिफरेंट डायरेक्शन में जो फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं like as density, refractive index, ठीक है ना, प्रेशर, ये क्या होता है अलग अलग डायरेक्शनों में अलग अलग होने की वजह से हम क्या बोलते हैं जो crystalline सॉलिड होते हैं वो क्या होते हैं anisotropic नेचर के होते हैं। इट मीन्स डिफरेंट डायरेक्शन में दे हैव डिफरेंट कह सकते हो डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज। अगर यहाँ पे हम बात करते हैं तो सेम डायरेक्शन में किसी भी डायरेक्शन में आपको मूव करोगे तो यहाँ पे रैंडमनेस ज़्यादा है, कह सकते हो इरेगुलरिटी ज़्यादा है। इरेगुलरिटी ज़्यादा होने की वजह से आप ये कह सकते हैं कि इनकी जो प्रॉपर्टीज होंगी फिजिकल प्रॉपर्टीज सारे डायरेक्शन में सेम आएंगी, इसलिए सभी किस नेचर के होंगे भैया, आइसोट्रॉपिक नेचर के होते हैं। अब देखो हिंदी में बोलते हैं आइसोट्रॉपिक को समदैशिक प्रकृति, क्या बोलते हैं भाई, समदैशिक प्रकृति के होते हैं। और ये सभी क्या होते हैं, विषमदैशिक प्रकृति के होते हैं। ये सभी विषमदैशिक प्रकृति के होते हैं। यहां तक बातें क्लियर हो गई। हमने आपको क्या बोला कि भैया जो सॉलिड है, सॉलिड की स्टडी क्रिस्टलोग्राफी में की जाती है। क्रिस्टलोग्राफी में बेसिकली हम स्टडी करते हैं क्रिस्टल्स के बारे में, क्योंकि जो भी सॉलिड हमारा बनेगा वो क्रिस्टल फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। क्रिस्टल का फॉर्मेशन हुआ है लैटिसेस से, इट मीन्स मैं कह सकते हो कई सारी लैटिसेस बार बार रिपीट होकर के क्रिस्टल का फॉर्मेशन करती हैं, और क्रिस्टल लैटिस का फॉर्मेशन होता है किससे, यूनिट सेल से, और कई सारी यूनिट सेल का रिपीटेशन से लैटिस का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, फिर हमने आपको बताया कि जो सॉलिड होते हैं उनके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स थ्री हो सकते हैं, या तो उसका फॉर्मेशन एटम से हुआ होगा, या तो मॉलिक्यूल से, या तो फिर आयन से। ठीक है ना। अब उसके बाद हमने आपको अरेंज कह सकते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड बताया। हमने एक क्लासिफिकेशन बताया किसके बेस पे, on the basis arrangement of the constituent particles, और कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स के अरेंजमेंट के बेस पे हमारे पास दो टाइप के सॉलिड होते हैं, या तो क्या होगा crystalline या तो फिर amorphous. Crystalline में क्या होता है, जो ऑर्डर्ड अरेंजमेंट होता है कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का, और कह सकते हैं कि जो आपके पास होता है amorphous सॉलिड, इसमें डिसऑर्डर कह सकते हो अरेंजमेंट होता है कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का। ठीक है, इतनी सारी चीजें यहाँ पे होती है। फिर हमने क्या बोला कि डिफरेंट डायरेक्शन में crystalline सॉलिड की डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज आती हैं, इसको हम बोलते हैं anisotropic नेचर। तो हमें पता है कि जो crystalline सॉलिड होते हैं वो anisotropic नेचर के होते हैं, इन मीन्स विषमदैशिक प्रकृति प्रदर्शित करते हैं या विषमदैशिक प्रकृति के होते हैं। जबकि जो आपके पास होता है amorphous सॉलिड, वो सभी क्या होते हैं, आइसोट्रॉपिक नेचर के होते हैं। इट मीन्स सभी डायरेक्शंस में इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, सिमिलर होती हैं। यहां तक बातें क्लियर हो गई। अब हम डिस्कस करते हैं classification on the basis of the bond nature. Bond nature के बेस पे सॉलिड कितने टाइप्स का होता है। अब देखो amorphous सॉलिड में कह सकते हैं जो पार्टिकल्स हैं उनमें इरेगुलर अरेंजमेंट है, तो यहाँ पे किसी भी स्पेसिफिक टाइप का बॉन्ड यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता, इसलिए इसको हम लोग क्लासीफाइड नहीं करते हैं। जबकि यहाँ पे जो crystalline सॉलिड होते हैं इसमें स्पेसिफिक टाइप के बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, इसलिए हम crystalline सॉलिड को और मैनी कह सकते हैं फोर टाइप्स में क्लासीफाइड करके पढ़ते हैं। आइए डिस्कस करते हैं इनके बारे में।
तो हम लोगों ने अब डिस्कस करना शुरू किया है क्रिस्टलाइन सॉलिड का classification on the basis of the bond nature, कि बॉन्ड नेचर के बेस पे हम कैसे इसको क्लासिफाइड कर सकते हैं। आइए यहाँ पे अगर हम लोग डिस्कस करते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड को, तो हम लोग अब क्लासिफाइड करेंगे क्रिस्टलाइन सॉलिड को on the basis of bond nature. Bond nature की बोले तो बंध की प्रकृति के आधार पे। तो हम चल रहे हैं डिस्कस करने क्रिस्टलाइन सॉलिड। क्रिस्टलाइन सॉलिड बोले तो इसको बोलते हैं क्रिस्टलीय सॉलिड, हिंदी में बोलेंगे क्रिस्टलीय ठोस, ठीक है। इसका क्लासिफिकेशन बॉन्ड नेचर के बेस पे हम करते हैं तो हमें टोटल मिलेगा जो क्रिस्टलाइन सॉलिड होगा उसके मेजर फोर पार्ट्स बनेंगे। इसमें सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं आयनिक सॉलिड को। आयनिक सॉलिड बोले तो आयनिक ठोस, आप लोगों ने ये डिस्कस किया होगा, आयनिक बॉन्ड भी होता है। सेकेंड में हम लोग डिस्कस करेंगे कोवेलेंट सॉलिड के बारे में, या इसी को हम लोग बोलते हैं नेटवर्क सॉलिड। नेटवर्क सॉलिड क्यों बोला जाता है भाई? नेटवर्क सॉलिड इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है उनके बीच में बनता है कोवेलेंट बॉन्ड, और कोवेलेंट बॉन्ड बोल जानते हैं आप लोग कि साझे के साथ बनता है, मतलब साझेदारी के साथ बहुत लंबी श्रृंखला बन जाती है कह सकते हैं कंपाउंड्स की। तो इसी कारण से इसको हम नेटवर्क सॉलिड के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे मॉलिक्यूलर सॉलिड के बारे में कि मॉलिक्यूलर सॉलिड क्या होता है, या इसी को बोलते हैं आणविक बंध, आणविक ठोस। और इसको हम दो मेजर पार्ट्स में क्लासिफाइड करके पढ़ेंगे। एक हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड और एक हम लोग पढ़ेंगे non polar molecular solid. Polar molecular बोले तो इसको बोलेंगे ध्रुवीय आणविक ठोस और इसको हम बोलेंगे अध्रुवीय आणविक ठोस, ठीक है। और लास्ट में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं मेटेलिक सॉलिड के बारे में कि जो धात्विक ठोस होते हैं वो क्या होते हैं और धात्विक ठोस की प्रॉपर्टीज या गुण के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो ये सारे मेजर फोर टाइप्स के कह सकते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं, क्रिस्टलीय ठोस होते हैं। अब आयनिक सॉलिड, जैसा कि आप जान रहे हैं कि आयनिक सॉलिड में जो बॉन्ड बनेगा किसके बीच में, संगठक कण या कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स के बीच में, तो इसमें जो बंध होता है कह सकते हो बॉन्ड होता है, ये बॉन्ड का नेचर कैसा होता है, आयनिक होता है। क्योंकि इनके बीच में जैसे कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स अगर हम कंसीडर करते हैं, मान के हम चलते हैं NaCl, तो NaCl सॉलिड में आपको पता है Na पॉजिटिव बनेगा, Cl नेगेटिव बनेगा, ये पॉजिटिव है और ये क्या है, नेगेटिव, तो इनके बीच में अट्रैक्शन होगा। तो कह सकते हो यहाँ पे जो बॉन्ड बनता है इस बॉन्ड को हम लोग बोलते हैं आयनिक बॉन्ड।
अब ये आयनिक बॉन्ड बन रहा है, तो इस टाइप के जो सॉलिड होते हैं जिनमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स के बीच में आयनिक बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, इसको हम लोग कहते हैं आयनिक सॉलिड। तो यहाँ पे आयनिक सॉलिड में बॉन्ड कैसा होगा, आयनिक बॉन्ड होगा। अब आयनिक बॉन्ड में यहाँ पे प्लस और माइनस की वजह से एक टाइप का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है, जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स। क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स। अब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स क्या है, बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स है, तो कह सकते हैं कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी वर्क करता है, और अट्रैक्शन फोर्स ज़्यादा होने की वजह से कह सकते हैं इनको ब्रेक करने में एनर्जी ज़्यादा देनी पड़ेगी, जिसकी वजह से कह सकते हैं इसका बॉइलिंग पॉइंट जो बीपी होगा और साथ ही साथ कह सकते हो जो मेल्टिंग पॉइंट होगा वो भी क्या होगा, बहुत ज़्यादा होगा। अब आपको पता है कि जो आयनिक सॉलिड होते हैं इनमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनका मूवमेंट होता है, जिसके कारण से ये कह सकते हैं कि लिक्विड स्टेट पे या कह सकते हो मॉल्टन स्टेट पे, मॉल्टन स्टेट पे इट मीन्स जब आप इसको क्या करते हैं वाटर में ऐड करते हैं, मतलब डालते हैं, तो ये अपने आयंस में ब्रेक कर जाता है, और आयंस में ब्रेक कर जाने की वजह से आयन का मूवमेंट होता है, मतलब जो आपके इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो क्या करेंगे, घूमना टहलना शुरू कर देंगे, जिसके कारण से ये सभी क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करेंगे। इट मीन्स ये सभी इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर भी होंगे, लेकिन किस स्टेट पे भाई, तो ये सभी गुड कंडक्टर होंगे एट लिक्विड स्टेट या कह सकते हो मॉल्टन स्टेट पे। गलित अवस्था में ये क्या करेंगे, विद्युत के कह सकते हो गुड कंडक्टर होते हैं। आफ्टर डैट हम लोग बात करते हैं कोवैलेंट सॉलिड के बारे में। तो कोवैलेंट सॉलिड में जो बॉन्ड होता है वो कौन सा बॉन्ड बनता है भैया, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स के बीच में कोवैलेंट बॉन्ड बनता है। जैसे अगर हम कंसीडर करके चलें डायमंड, तो डायमंड में आपको पता है कार्बन से इसका फॉर्मेशन हुआ है और कार्बन के फोर मॉलिक्यूल्स कार्बन के अदर फोर मॉलिक्यूल्स से जुड़ते हैं, तो हमें पता है कार्बन कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड बनता है, कोवैलेंट बॉन्ड बनता है। और कोवैलेंट बॉन्ड बनने की वजह से इस टाइप के सॉलिड को हम क्या बोलते हैं, कोवैलेंट सॉलिड बोलते हैं। और ये कोवैलेंट सॉलिड होने की वजह से ये थ्री डी स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करते हैं, और थ्री डी स्ट्रक्चर कह सकते हो एक तरीके का स्ट्रॉन्ग कह सकते हो स्टेबल स्ट्रक्चर होता है, जिसके कारण से इसका भी मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट हाई होता है। यहाँ तक बातें क्लियर है। लेकिन ये सभी क्या होते हैं, बैड कंडक्टर होते हैं। किसके भैया, बैड कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, मतलब इसमें इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो पॉसिबल नहीं है। ये सभी बैड कंडक्टर हैं इलेक्ट्रिसिटी को, एक्सेप्ट एक कार्बन, एक एक्सेप्शनल केस होता है जिसको हम बोलते हैं ग्रेफाइट। ग्रेफाइट जो है उसमें कोवैलेंट बॉन्ड पाया जाता है, लेकिन इसमें होता है पी पाई पी पाई बॉन्डिंग, और पी पाई पी पाई बॉन्डिंग की वजह से इलेक्ट्रिसिटी को क्या कर सकता है भाई, फ्लो भी कर सकता है। ठीक है, इसलिए ग्रेफाइट क्या है, गुड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का। बाकी अदर जो कोवैलेंट सॉलिड होते हैं उन सभी बैड कंडक्टर हैं इलेक्ट्रिसिटी के। आफ्टर दैट हम बात करते हैं मॉलिक्यूलर सॉलिड के बारे में। तो इसमें जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स होंगे वो मॉलिक्यूल्स होंगे। क्या होंगे भाई, इसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स मॉलिक्यूल्स होते हैं, और मॉलिक्यूल्स के बीच में कौन सा बॉन्ड बनता है, तो आपको पता है यहाँ पे बनेगा वीकेस्ट वांडरवाल बॉन्ड।
और वांडरवाल बॉन्ड की वजह से कह सकते हो इसमें जो फोर्स वर्क करेगा वो वांडरवाल फोर्स होगा। अब हमें पता है वांडरवाल फोर्स की वजह से यहाँ पे जो पार्टिकल्स होते हैं वो पोलर और नॉन पोलर दो मेजर पार्ट्स में ब्रेक कर सकते हैं। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं, अगर हम लोग बात करते हैं, हमने कहा आपके पास है पोलर में ले लेते हैं मान लो एच आई, हमने कहा हाइड्रोजन पॉजिटिव होता है और आयोडाइन क्या होता है भाई, नेगेटिव, इलेक्ट्रोनेगेटिव। अब इसके बीच में partially positive partially negative charge आ रहा है, इसलिए किस टाइप का सॉलिड बनेगा भाई, पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड बनेगा। अब पोलर होने की वजह से कह सकते हो ये भी गुड कंडक्टर होगा इलेक्ट्रिसिटी का, इसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर सकती है। लेकिन अगर नॉन पोलर की बात करें तो इसमें एक ही एग्जाम्पल स्पेसिफिक बनता है जिसको हम बोलते हैं सी ओ टू। अच्छा देखिए, पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड में कौन सा फोर्स वर्क करता है, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड होगा तो इसके बीच में कौन सा फोर्स वर्क करेगा, तो इसमें फोर्स वर्क करेगा डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन, जो कि एक टाइप का क्या है, वीकेस्ट फोर्स होता है और टाइप्स क्लासिफाइड में आता है। किस टाइप में आता है, वांडरवाल फोर्स के अंतर्गत आता है। अगर हम नॉन पोलर की बात करते हैं तो इसमें जो फोर्स वर्क करता है वो है इंस्टेंटेनियस मॉलिक्यूलर, इंस्टेंटेनियस कह सकते हो, interaction, dipole interaction force work करेगा, मतलब कुछ समय के लिए। यहाँ पे तो हम देख रहे हैं पार्शियली पॉजिटिव पार्शियली नेगेटिव में ब्रेक कर जा रहा है, लेकिन यहाँ पे प्लस और माइनस में ब्रेक नहीं करेगा, जिसके कारण से नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड में इंस्टेंटेनियस मतलब कुछ समय के लिए डाइपोल डाइपोल क्या होगा, क्रिएट होगा, और डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन फोर्स भी यहाँ पे वर्क करेगा। इसका एक स्पेसिफिक क्वेश्चन आता है जिसको हम बोलते हैं ड्राई आइस के नाम से, और ड्राई आइस सी ओ टू होता है, जो कि एक टाइप का क्या है, मॉलिक्यूलर सॉलिड है। नोट कर लीजिए इस पूरे पॉइंट को, फिर हम लोग डिस्कस करते हैं मेटेलिक सॉलिड। अब मेटेलिक सॉलिड की अगर बात करते हैं तो मेटल तो स्पेसिफिक है, ठीक है ना। अगर हम मेटल पे लोग हम लोग डिस्कस करते हैं जैसे आयरन, तो आयरन का से आपका मतलब क्या है, आयरन का एक एटम थोड़ी ना होता है, आयरन का पूरा टुकड़ा होता है, और उस आयरन के टुकड़े में कह सकते हो आयरन के बहुत सारे क्या होते हैं, एटम्स एक दूसरे से जुड़े होते हैं। विथ किसके साथ भाई, आयरन आयरन के बीच में ये दोनों मेटल्स हैं, तो इनके बीच में एग्जिस्ट करता है मेटेलिक बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड एग्जिस्ट करेगा, मेटेलिक बॉन्ड एग्जिस्ट करेगा, जिसको हम धात्विक बंध के नाम से भी जानते हैं। धात्विक बंध बनता है, और धात्विक बंध बनता है तो ये तो बात क्लियर होगी कि इसको हम क्या बोलेंगे, धात्विक ठोस बोलेंगे। जैसे आयरन हुआ, जिंक हुआ, कोबाल्ट हुआ, सी एस सी एल होगा, तो ये सभी क्या हो जाएंगे भाई, मेटेलिक सॉलिड के अंतर्गत हमारे पास आएंगे। सी एस सी एल नहीं, सी एच, ठीक है ना। तो ये क्या होंगे, मेटेलिक सॉलिड आएंगे। अब मेटल्स हैं तो मेटल्स में इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं भाई, एक्सेस में होते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन एक्सेस में होंगे तो इसमें कह सकते हो इलेक्ट्रिसिटी इजीली क्या हो सकती है, फ्लो कर सकती है, इसलिए ये सभी क्या होते हैं, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। साथ ही साथ ये थर्मल कंडक्टर भी हैं।
मतलब ये हीट को भी क्या कर सकते हैं भाई, हीट का भी फ्लो कर सकते हैं। तो ये बात रही क्रिस्टलाइन सॉलिड के क्लासिफिकेशन की। और क्रिस्टलाइन सॉलिड में हमने मेजर आपको चार पार्ट्स में इसको क्लासिफाइड करके बताया। इसमें हो सकता है आयनिक सॉलिड, और क्या हो सकता है भाई कोवेलेंट सॉलिड, और क्या हो सकता है मॉलिक्यूलर सॉलिड। मॉलिक्यूलर सॉलिड के दो पार्ट्स, पोलर और नॉन पोलर। पोलर में हम लोगों ने डिस्कस किया dipole dipole interaction force work करता है, जबकि नॉन पोलर में instantaneous dipole dipole interaction force work करता है। और मेटेलिक सॉलिड में मेटल्स के बीच में बनता है, और मेटल्स के बीच में ऑलवेज मेटेलिक बॉन्ड होने की वजह से इनको हम बोलते हैं मेटेलिक सॉलिड। और मेटेलिक सॉलिड में इलेक्ट्रॉन एक्सेस से होते हैं, जिसके कारण से इलेक्ट्रिसिटी को क्या कर सकता है, फ्लो कर सकता है। तो ये मेजर पार्ट्स था क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड का। और हम लोग आगे डिस्कस करना शुरू करते हैं एक न्यू टॉपिक, ठीक है ना, जिसमें हम लोग बात करने चल रहे हैं कुछ other important properties related to solid state.